Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं B H U two thousand twenty के पेपर के बारे में विद आंसर की। यहाँ पर याद रखिएगा, जितने भी ऐसे स्टूडेंट जो कि JET I C R B H U की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, वो सारे इस पेपर को ज़रूर देख लेना एक बार। इसके साथ साथ आप चाहो तो नोट डाउन कर सकते हो ताकि आपको ये पता चल जाए कि किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको पूछे जा रहे हैं और किस टाइप से आपको पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी जानकारी मिल जाएगी, बस आपको कुछ नहीं करना है, वीडियो को एक बार पूरा ज़रूर देख लेना है। ओके, तो चलिए क्लास को बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे अगर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के साथ साथ मिलते रहे। ठीक है, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपको पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन फलों को पकाने में सहायक है, मतलब फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा, जिसे आप जानते होंगे इथाइलिन या एथिलीन गैस। ठीक है, एक गैस होती है इथाइलिन या एथिलीन, ये आपके प्रोनाउंस पर डिपेंड करता है कि आप क्या बोलना चाहते हो, एथिलीन या इथाइलिन। ठीक है, दोनों आपको देखने को मिल सकता है, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि पौधों में जिंक की उपलब्धता किस पीएच पर अधिक समस्या हो जाती है। सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए कि जिंक की जो अवेलेबिलिटी होती है पौधों को ये जो प्राप्त होता है, ये समस्या कब हो जाती है, मतलब पौधों को कब प्राप्त नहीं होता है। तो याद रखना, जिंक की अगर हम बात करेंगे तो ये अम्लीय मृदा में क्या होता है, आसानी से पौधों को प्राप्त होता है, लेकिन जैसे ही पीएच बढ़ जाता है, मान लीजिए सात से अबाव गया, तो उस स्थिति में क्या होता है, ये पौधों को प्राप्त नहीं होता है। ठीक है, तो यही इसका राइट आंसर रहेगा कि अगर मान लीजिए पीएच सात से ऊपर गया, मतलब सारी अगर नेचर की हो गई सोइल, तब क्या होगा, जिंक की जो प्राप्त होने की जो कैपेसिटी है वो घट जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि डीएपी में फास्फोरस किस रूप में पाया जाता है। तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, डाई अमोनियम फास्फेट। डीएपी की full form di ammonium phosphate, मतलब फास्फोरस किस रूप में होता है, फास्फेट रूप में होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा डिस्क एंगल है। अब यहाँ पर याद रखिए, एक होता है डिस्क एंगल, एक होता है टिल्ट एंगल। अब दोनों को आप कैसे याद रखोगे, इसके लिए एक बेसिक ट्रिक आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो इसके लिए आप क्या याद रखोगे, मान लीजिए हल देखा होगा आपने, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए यही हम हल मान के चलते हैं, एक डिस्क है, ठीक है, डिस्क तो कैसी होती है, गोल होती है, तो उसका हमने एक पोर्शन ले लिया है, ये हमारे डिस्क है। ठीक है, एक होती है डिस्कल, एक होती है टिल्ट। तो डिस्क यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे, डिस्क होती है, ठीक है, ये बड़ी होती है और टिल्ट एंगल इसी के मध्य बनता है, मतलब ये जो पोर्शन है, बीच वाला पोर्शन, ये तो क्या है, टिल्ट एंगल, ठीक है, और ये जो बड़ा पोर्शन है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का, यहाँ से लेकर था यहाँ तक का, तो ये होता है डिस्क एंगल।
अब डिस्क एंगल कितना है? 42 से 45 है। ये तो आप समझ गए कि जो बड़ा वाला पोर्शन है ये डिस्क एंगल है और ये कितना है? 42 से 45 है। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पर टिल्ट एंगल, तो टिल्ट एंगल कितना होता है? याद रखिएगा 15 से 25 होता है, कम होता है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो इससे ये वाला जो पोर्शन है जो कि वी के आकार का दिखाई दे रहा है, तो ये क्या होता है? टिल्ट एंगल, ये होता है 15 से 25। तो याद रखिएगा डिस्क एंगल ज़्यादा होता है 42 से 45 और टिल्ट एंगल कम होता है 15 टू 25। ओके, चलिए क्वेश्चन क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि यूरिया के लगातार प्रयोग से मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो याद रखिए अगर आपको ऐसी स्थिति आ जाती है कि आप क्या कर रहे हो, सोइल में लगातार यूरिया का प्रयोग कर रहे हो, तो जो आपकी जो मृदा है वो क्या हो जाएगी? एसिडिक हो जाएगी, मतलब अम्लीय मृदा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि याद रखिए यूरिया क्या होता है, अपना जो प्रभाव छोड़ता है वो एसिडिक छोड़ता है, मतलब अम्लीय प्रभाव छोड़ता है। ठीक है, तो इसके कारण हो जाएगी हमारी जो मृदा है ये अम्लीय ही हो जाएगी। इसलिए करो आप यूरिया का इस्तेमाल, लेकिन कम मात्रा में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि फूल गोभी में भूरापन लक्षण किसकी कमी से होता है। तो याद रखिए ये होता है बोरोन तत्व की कमी से। नाम से स्पष्ट हो रहा है भूरापन, भूरापन को इंग्लिश में बोलते हैं ब्राउनिंग। क्या बोलते हैं? ब्राउनिंग। और ब्राउनिंग मतलब बोरोन की कमी से होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि पूसा नाना किस फल की प्रजाति होती है। तो पूसा नाना याद रखिएगा पपीता की वेराइटी होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये आपको ऐसे भी पूछ सकता है कि पपीता की किचन गार्डनिंग के लिए कौन सी किस्म को प्रयोग किया जाता है, तब भी आप क्या बताओगे? पूसा नन्ना। किसके लिए? किचन गार्डनिंग के लिए। क्यों? क्योंकि याद रखिए इसकी जो डिस्टेंस रखी जाती है वो रखी जाती है 1.25 से 1.25। बाकी जितने भी जो वेराइटीज़ है उन सभी में थ्री इंटू थ्री मीटर रखी जाती है, लेकिन इसमें क्या होता है 1.25 से 1.25 की डिस्टेंस मेंटेन की जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे। अब ये कुछ बेमेल था, ऑप्शंस के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये नेफेंथिस हाइड्रोफाइट से समान नहीं होता है, तो ये हमारा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग राइट आंसर माना गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं डायरेक्ट कि कोशिका का कौन सा भाग प्रोटीन उत्पाद संकलन एवं संवहन का कार्य करती है, तो होती है गोल्जी बॉडी, या फिर जिसे हम गोल्जी काय भी बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो नागपुर, और नागपुर स्थित होता है महाराष्ट्र में। ठीक है, यहाँ पर बात कर रहे हैं एगमार्क की। तो एगमार्क सबसे पहले तो ये कब बना था या फिर इसकी स्थापना कब की गई थी, ये भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। उन्नीस सौ सैंतीस में, मतलब 1937 में इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ पर की गई थी? नागपुर, महाराष्ट्र में की गई थी। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि मक्का किस प्रकार का होता है, तो मक्का याद रखिएगा क्रॉस पोलिनेशन, मतलब पर परागण वाला एक फसल होती है या फिर एक पौधा होता है। ठीक है, क्रॉस पोलिनेशन होता है मक्का में।
नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, पत्तियों द्वारा बना भोजन किसके द्वारा भेजा जाता है? मतलब पत्तियों के द्वारा जो भोजन बनता है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, वो जड़ों तक कैसे पहुँचता है या फिर पौधे के सभी भागों तक कैसे पहुँचता है? तो याद रखिए उसको एक उत्तक होता है, कौन सा होता है? फ्लोएम उत्तक होता है। ये क्या करता है, पौधे में चारों तरफ, चाहे वो जड़ हो, चाहे वो पत्ती हो या चाहे तना हो, उन सभी भागों तक पहुंचाने का कार्य फ्लोएम उत्तक ही करता है। और अगर मैं बात करूँ जड़ के द्वारा जो पानी अवशोषण किया जाता है, जो लिया जाता है, अपटेक किया जाता है, ये पौधों की पत्तियों तक कैसे पहुँचता है? तो याद रखिए उसके लिए हम जाइलम का यूज़ करते हैं। मतलब जाइलम जो उत्तक होता है पौधों का, ये जाइलम क्या करता है, जल को पूरे प्लांट में फैलाने का कार्य करता है, ट्रांसफ़र करने का कार्य करता है, जबकि भोजन को फैलाने का कार्य कौन करता है, फ्लोएम करता है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि पर्ण आवेदन के लिए सबसे लोकप्रिय उर्वरक कौन सा है? तो यहाँ पर याद रखिएगा, एक बात यहाँ पर याद रखिएगा, नोटिस कीजिएगा इसको कि पर्ण आवेदन मतलब पर्ण पर हम किसी उर्वरक का छिड़काव कर रहे हैं। तो याद रखिएगा सबसे पहले कि जब भी बात करेंगे हम किसकी, फोलियर स्प्रे की, मतलब पत्ती पर छिड़कने के लिए, तो मुख्यतः सबसे ज़्यादा एक तो नाइट्रोजन का हम यूज़ करते हैं, और जितने भी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, मतलब माइक्रो न्यूट्रिएंट है, सॉरी ऑर्गेनिज्म अलग हो जाते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट है, सूक्ष्म पोषक तत्व है, ये सूक्ष्म पोषक तत्व याद रखिएगा पौधों को वैसे फोलियर स्प्रे के द्वारा ही दिए जाते हैं, लेकिन जो मेजर न्यूट्रिएंट होते हैं जैसे कि N P K, calcium, magnesium, sulphur, इनमें से केवल नाइट्रोजन को ही पत्ती के छिड़काव के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, यूरिया। यूरिया क्या होता है, नाइट्रोजन उर्वरक होता है। तो नाइट्रोजन की हम बात कर रहे हैं कि नाइट्रोजन को पत्ती छिड़काव के द्वारा दिया जा सकता है, इसलिए हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, यूरिया हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कब स्थापित किए गए थे। तो याद रखिएगा जो रूरल ग्रामीण बैंक है इनकी स्थापना 1975 में की गई थी। गाय के दूध में पीलापन किसके कारण होता है, तो पीलापन कैरोटीन के कारण होता है, और जो सफ़ेद रंग होता है दूध का ये होता है केसिन के कारण होता है। किसके कारण होता है, केसिन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर पूछा गया था कि निम्न में से प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशीय अभिक्रिया के स्वांगीकरण क्षमता को क्या कहते हैं, तो इसे हम बोलते हैं एटीपी या N A D P H। ठीक है, बायो का क्वेश्चन है, देख लीजिएगा आप एक बार इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, डस्ट टेस्ट किस परीक्षण के लिए शुरू किया गया था, तो याद रखिएगा जो डस्ट टेस्ट है ये किया गया था क्रॉप वेराइटीज़ के लिए, फसल किस्मों की परीक्षण करने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। उत्परिवर्तन प्राय कैसे होते हैं, तो याद रखिएगा जो म्यूटेशन, ठीक है, जो म्यूटेशन होते हैं, जो उत्परिवर्तन होते हैं, जिसको सबसे पहले इसको खोजा गया था हुगो डिग्रीज ने खोजा गया था, और ये हमेशा क्या होता है, अप्रभावी व नुकसानदेह होते हैं। ठीक है, जो कि अचानक परिवर्तन, किसी जीव में अचानक आए हुए परिवर्तन को ही हम उत्परिवर्तन बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि ओलेरीकल्चर किससे संबंधित है। तो ओलेरीकल्चर में हम करते हैं सब्जियों का अध्ययन, तो सब्जियों से संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि एक ग्लूकोज से ऑक्सीकरण के सिट्रिक अम्ल चक्र के दौरान कितने एटीपी नेट प्राप्त होते हैं, मतलब शुद्ध एटीपी 24 ही प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि इंटरक्रॉपिंग क्या होती है। तो याद रखिएगा दो या दो से अधिक फसलों को निश्चित पंक्ति में उपज को ही क्या बोला जाता है, इंटरक्रॉपिंग। मतलब याद रखिए एक निश्चित रो में हम उसको ग्रो कर रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए सरसों और गेहूं की अगर खेती करनी है इंटरक्रॉपिंग में, तो हम क्या करेंगे, nine into nine ratio one से हम इनकी खेती करेंगे। क्यों? याद रखिएगा जब भी गेहूं और सरसों की हम खेती करेंगे, मतलब नौ जो रो होगी, जो नौ लाइनें होगी वो गेहूं की होगी और एक लाइन है वो सरसों की होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि भैंस की औसत गर्भधारण की अवधि कितने दिन की होती है। तो यहाँ पर याद रखिए गेस्टेशन पीरियड आपको पूछा गया है, किसका पूछा गया है, भैंस का पूछा गया है। तो भैंस का होता है 310 दिन का, और गाय का अगर गर्भधारण पूछेगा तो वो होता है याद रखिएगा दो सौ बयासी दिन का। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे गोल्डन चावल किस लिए जाना जाता है। तो याद रखिएगा गोल्डन चावल में विटामिन ए की अधिकतम मात्रा पाई जाती है। इसके साथ साथ विटामिन ए में भी कौन सा, तो याद रखिएगा वो होता है बीटा कैरोटीन। सबसे ज़्यादा कौन सा होता है, बीटा कैरोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि मवेशी में एंथ्रेक्स रोग किसके द्वारा होता है। तो याद रखिए एंथ्रेक्स रोग ये पशुओं में बेसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के द्वारा होता है। इसके अलावा याद रखिएगा जो एंथ्रेक्स रोग ये क्या होता है, पशुओं से मनुष्य में भी फैल सकता है। क्या करता है, याद रखिए एकमात्र ऐसा रोग है जो कि क्या कर सकता है, पशुओं से मनुष्य में भी फैल सकता है। इसलिए हम क्या करते हैं कि इसका कभी भी पोस्टमार्टम नहीं करते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। तो याद रखिएगा ऐसा कौन सा रोग है जिसमें हम पोस्टमार्टम नहीं करते हैं, तो वो होता है याद रखिएगा एंथ्रेक्स रोग। किसमें नहीं करते हैं, एंथ्रेक्स रोग है, इसमें हम कभी भी पोस्टमार्टम नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि याद रखिएगा ये मनुष्य में भी पशुओं से फैल सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि एस आर आई कल्टीवेशन किससे संबंधित है। तो अगर आपको एस आर आई की फुल फॉर्म भी पता है तो आसानी से आप इसे सोल्व कर देते हैं। क्यों? क्योंकि याद रखिए इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है system of rice intensification. System of rice intensification इसकी फुल फॉर्म होती है। तो इसका संबंध किससे हुआ, धान से हुआ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि कौन सी फसल हरी खाद के लिए प्रयोग होती है या फिर हरी खाद के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिए सनई हुआ, ढैंचा हुआ, इन दोनों का ही प्रयोग ज़्यादातर किसके रूप में किया जाता है, हरी खाद के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे सहसंबंध गुणांक का रेंज क्या होती है। तो याद रखिए माइनस एक से प्लस एक के मध्य।
सह संबंध गुणांक की जो रेंज होती है वो होती है माइनस एक से प्लस एक के मध्य। हल्दी में पीले रंग की उपस्थिति किसके कारण होती है? तो याद रखिएगा ये होती है करक्यूमिन के कारण। और अगर मैं यहाँ पर पूछता प्याज में पीलापन, तो प्याज में जो पीलापन होता है वो होता है क्वेरेसिटिन के कारण। क्वेरेसिटिन के कारण प्याज में पीलापन और हल्दी में पीलापन करक्यूमिन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि क्षारीय मृदा सुधार के लिए किसान किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा क्षारीय मृदा का अगर आपको सुधार करना है तो आप जिप्सम का प्रयोग करोगे, और अगर आपको अम्लीय मृदा का सुधार करना है तो आप किसका प्रयोग करोगे? चूना का प्रयोग करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि कौन सी फसल मृदा में वायुमंडल नाइट्रोजन को बढ़ाती है, मतलब नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है। अब यहाँ पर याद रखिए राजमा एक अपवाद होता है। क्यों? क्योंकि याद रखिए ये लेगुमिनसी तो होता है लेकिन ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर याद रखिए इसी को राइट आंसर माना गया था। क्यों? क्योंकि याद रखिएगा ऑप्शंस में सारी जितनी भी जो फसलें थी वो सभी ग्रेमिनी की थी, एकमात्र राजमा ही थी जो कि क्या थी, लेगुमिनेसी की फसल थी, इसलिए इसका राइट आंसर इसी को माना था। वैसे याद रखिएगा एक अपवाद होता है राजमा कभी भी नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं करता है, होते ही लेगुमिनेसी है लेकिन ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन नहीं करता है। ठीक है, इस बात का हमेशा ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि कौन सा सूक्ष्म तत्व सरसों के तेल को मात्रा बढ़ाने में सहायता करता है या फिर उपयोगी होता है। तो याद रखिएगा सरसों का तेल या फिर किसी भी ऐसी कोई भी ऐसी तिलहनी फसल है जिसकी बात कर रहे हैं हम तिल के उत्पादन से, जिससे हम तेल का उत्पादन लेते हैं, तो उन सभी में याद रखिएगा जो उसका योगदान देता है वो सल्फर तत्व ही होता है। क्यों? क्योंकि याद रखिएगा जो सल्फर होता है ये तेल की मात्रा को बढ़ाने में सहायता करता है, चाहे वो सरसों हो या फिर तिल हो या मूंगफली हो, कोई सी भी हो। ठीक है, तेल की मात्रा अगर बढ़ानी है तो उसमें सल्फर ही योगदान देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि सरसों राई की बुआई का सर्वोत्तम समय सभी को पता होगा सितंबर से अक्टूबर के मध्य। संकर धान का बीज दर कितना होता है? हाइब्रिड राइस, तो हाइब्रिड राइस की जो सीड रेट होती है बारह से पंद्रह के जी पर हेक्टेयर होती है, सभी को विदित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि धान में खेरा रोग काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, सभी को पता होगा कि खेरा रोग जिंक की कमी से होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि चराई पशुओं का पालन जैसे मवेशी, भेड़, मांस, ऊन के लिए इनको पालना क्या कहते हैं, या फिर जो प्रथा थी, जो परंपरा है, इसे हम क्या बोलते हैं? तो इसे हम बोलते हैं रैचिंग। क्या बोलते हैं? रैचिंग। ठीक है, देख सकते हो यहाँ पर रैचिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि गेहूं के दानों में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो नौ से तेरह परसेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे नीलम इंटू अल्फांजो के क्रॉस से विकसित आम की कौन सी किस्म है? तो वो होती है रत्ना, या फिर आप इसे डायरेक्ट ऐसे याद रख सकते हो आर एन ए, मतलब रत्ना को नीलम इंटू अल्फांजो के क्रॉस से प्राप्त किया गया था। ठीक है, आसानी से आप याद रख सकते हो।
उचित परिभाषित केंद्रक किसमें पाया जाता है? यूकैरियोट्स में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि टिड्डा किस ऑर्डर का होता है? ऑर्थोप्टेरा का होता है। फोटो रेस्पायरेशन किसके द्वारा रुकता है? तो सीएमयू और डीसीएमयू के द्वारा क्या होता है? फोटो रेस्पायरेशन की जो क्रिया होती है रुक जाती है। कुछ बायो के क्वेश्चन यहाँ पर, इनको आप एक बार देख लीजिएगा कि मक्का में सफ़ेद कलिका किसकी कमी के कारण उत्पन्न होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोबारा से आपसे पूछ सकता है कि मक्का में जो व्हाइट बर्ड होता है, जो सफ़ेद कली का रोग होता है, किसके कारण होता है? जिंक तत्व की कमी के कारण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि टर्गर कोशिका मेंटेनिंग के लिए उत्तरदायी तत्व कौन सा होता है? तो वो होता है पोटेशियम होता है। व्हाइट रस्ट किसका प्रमुख रोग होता है? तो याद रखिएगा सफ़ेद गेरुई। व्हाइट रस्ट मतलब सफ़ेद गेरुई जो रोग होता है किसका होता है? सरसों का होता है। किसके द्वारा होता है? व्हाइट ब्लिस्टर के द्वारा होता है या फिर एल्बुगो कैंडिडा के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? व्हाइट रस्ट ये होता है एल्बुगो कैंडिडा के द्वारा होता है। किसमें होता है? सरसों में होता है। ठीक है, याद रखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। चिकनी मिट्टी के कणों का व्यास कितना होता है? तो याद रखिएगा चिकनी मिट्टी जिसे हम बोलते हैं क्ले, तो क्ले पार्टिकल्स की जो साइज़ होती है वो कितनी होती है? Zero point zero zero two M M से भी कम होती है। काफ़ी चिकनी मिट्टी है तो बिल्कुल छोटे कण होते हैं। कितने होते हैं? Zero point zero zero two M M से भी कम होते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका विशेष तौर पर आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, टमाटर में जो येलो लीफ कर्ल जो वायरस होता है किसके द्वारा फैलाया जाता है, मतलब इसको ट्रांसमिट करने का कार्य कौन करता है? तो याद रखिएगा वो होती है सफ़ेद मक्खी, जिसे हम बोलते हैं बेमेसिया टेबिसाई। वाइट मक्खी को क्या बोलते हैं? बेमेसिया टेबिसाई। तो बेमेसिया टेबिसाई क्या करती है? येलो लीफ कर्ल वायरस को फैलाने का कार्य करती है, ट्रांसमिट करने का कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि जीन फॉर जीन की परिकल्पना या फिर जो जीन फॉर जीन जो कॉन्सेप्ट दिया था ये किसके द्वारा दिया गया था? एच एच फ्लोर के द्वारा। किसके द्वारा? एच एच फ्लोर के द्वारा ये दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि कौन सी फसल ऐसी है जिसे हल्की मिट्टी की आवश्यकता होती है? तो याद रखिएगा जो मूंगफली होती है, आपको सभी को पता होगा कि मूंगफली है नीचे बैठती है। अगर इसका अच्छा प्रोडक्शन हो तो जो हमारी सोइल है वो उथली होनी चाहिए या फिर भुरभुरी होनी चाहिए, जिसे आप बोल सकते हो हल्की मिट्टी होनी चाहिए। तो कौन सी होती है? मूंगफली होती है। और इसमें जो पेग निकलते हैं, पेग बनने की जो अवस्था होती है उसे हम बोलते हैं पेगिंग। ठीक है, तो पेगिंग का संबंध भी किससे होता है? मूंगफली से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि वानस्पतिक रूप से अनानास क्या होता है? तो सोरोसिस होता है। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है ये भी, कई बार आपको पूछा गया है कि बिट्टल किस ऑर्डर का कीट होता है? तो कोलियोप्टेरा का होता है। बिट्टल किसका होता है? कोलियोप्टेरा का होता है। ठीक है, I think आपको सभी क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे और कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आपको वीडियो के साथ ही याद भी होंगे होंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करते चलिए, इसके साथ साथ शेयर भी कर देना ताकि जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं आपके साथ साथ उनको भी कुछ बेनिफिट इस वीडियो का मिल सके। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, जब तक वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।